हेलो गाइज, साइकलिंग गुरु इंडिया में आपका स्वागत है जैसा कि आपने थम्बनेल देखी लिया है आज मैं आपको इंडिया की टॉप 5 बेस्ट साइकल्स के बारे में बताने वाला हूँ जो आपको 5000 के बजट में मिल जाएगा दोस्तो 5000 के बजट में नौन गियर साइकल्स ही बेस्ट रहेगा इसलिए आज की इस वीडियो में मैंने सारे ही नौन गियर साइकल्स सिलेक्ट किये हुए है अगर आप गेर वाले साइकल्स लेना चाहते हैं तो आपको बजट बढ़ाना होगा साइकल्स से जोड़ी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पैल आइकन को भी दबाए तो चलिए वीडियो को शिरूर करते हैं नमबर पांच पे जो साइकल है वो है हीरो कंपनी की तरप से हीरो कियोटो 26 T यह साइकल एक माउंटेन बाइक है जिसका वील साइज 26 इंच का है जो मोस्ली बाइसिकल्स में यूज होती है एंड इसका फ्रेम साइज 18 इंच का है जो स्टील से बना हुआ है दोस्तों यह 85 परसेंट असेंबल कंडिशन में मिलेगा आपको कुछ नट्स एंड बोल्स टाइट करने होंगे इस साइकल में आपको रिफ्लेक्टराइज नॉन स्कीट पैडल्स मिलेंगे जो आपके पैडलिंग में प्रॉपर ग्रिप प्रोवाइड करेगा इसमें आपको वी टाइप ब्रेक मिलेगा वे बहुत पाउरफुल है एंड डूरेवल टाइर्स जो रूड पे काफी अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करेगा आपको फ्रंट एंड बैक में रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे जो की मिन्डेटरी होता है सभी साइकल से बट आपको मटगार्ट, साइड स्टेंड एंड बॉटल होल्डर नहीं मिलेगा यह आपको अलग से परचेज करना होगा डूंट वरी यह ज़्यादा कॉसली नहीं होते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में इनका भी लिंक दे दिया है आप इजिली चेक आउट कर सकते हैं मैंने जो सिलेक्ट किया है वो बहुती बेस्ट क्वालिटी के है दोस्तों ओवर ओल यह हीरो क्योटो साइकल वन अफ दे बेस्ट साइकल से जो पांच हजार के बजेट में मिलती है अगर मैं इसके करेंट प्राइस की बात करूँ तो यह आपको एमेजोन पे पांच हजार चार्सोन इनारमे में मिल जाएगा आप भी करेंट प्राइस चेक करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक को क्लिक करके चेक कर सकते हैं दोस्तों सेल के टाइम इस बाइसिकल को अगर आप परचेस करते हैं तो आपको काफी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा नमबर चार पे है वीवा राइडे 2060 ये भी एक MTB है जो आती है 26 इंच डिवल वाल और लोयर इम्स के साथ दोस्तों वीवा एक न्यू ब्रैंड है जिसका रिस्पॉंस काफी अच्छा रहा है इसलिए मैंने इस साइकल को अपने लिफ में शामिल किया है इस साइकल में आपको 19 इंच का स्टील प्रेम मिलेगा जो इसको काफी स्ट्रॉंग बनाता है अगर अधर फीचर्स की बात करें तो आपको इस साइकल में रिफ्लेक्टराइज रबर टाइप पैडल, एड़िस्टिबल प्यू सैडल, फ्रंट एंड रियर रिफ्लेक्टर्स और पावरफुल ब्रेक्स मिलेगा इस साइकल में आपको PVC मडगाड एंड साइड स्टैन फ्री में मिलता है आपको अलग से लेने की ज़रूत नहीं पड़ेगी ये साइकल अलमुस्ट असेंबल होता है आपको कुछ नट्स और वोल्स टाइट करने होंगे अगर आपकी हाइट साढ़े 5 से साढ़े 6 फीट तक है तो 5000 के बजट में ये साइकल बेस्ट है इसके करन्ट प्राइस के बात करूँ तो ये 5,99 में आपको अमेजोन पे मिलेगा डिस्क्रिप्शन में दियेगा लिंक को क्लिक करके आप करन्ट प्राइस चेक कर सकते हैं नमबर तीन पे है हर्कुलस डाइन और आर एप ये साइकल एक रोड साइकल है जो 85 परसेंट असेंबल कंडिशन में आती है इसके फ्रेम की बात करें तो इसमें 18 इंच का स्टील क्रेम है और 26 इंच का टायर साइज है जो मोस्ली रोड साइकल में यूज होता है अगर आपकी हाइट 5 फीट 5 इंच से 6 फीट तक है तो आपके लिए रोड साइकल बहुत ही बेस्ट रहेगा दोस्तो हरिकुलस ब्रैंड एक बहुत ही फीमेस ब्रैंड है साइकल के लिए इंडिया में ये एक इंडियन ब्रैंड साइकल है जिसका कोई भी पार्ट आपको इजिली इंडियन मार्केट में अविलिबल हो जाएगा बाकी आपको रिफ्लेक्टराइज एंटिस्केट पैडल एंड रिफ्लेक्टर भी मिल जाएगे इस रोड साइकल में आपको साइड स्टेंड भी मिलेगा बट आपको मडगार्ड नहीं मिलेगा जो आपको अलग से लेना होगा आप description में link चेक कर सकते हैं मैंने बहुत ही बढ़िया and affordable mudguard select किया हुआ है जो universal है किसी भी cycle में easily fit हो जाता है इस cycle का saddle बहुत ही comfortable है and height भी adjust कर सकते हैं बिना किसी tool के and इस cycle के उपर 100 kg तक का weight आसानी से आ सकता है अगर इसके price की बात करें तो इसका price 5,400 निन्ना में है sale के time gift bicycle आपको काफी अच्छे rate पे available हो सकते है नमबर दो पे जो cycle है वो leader company की तरफ से है leader scout 26T ये एक mountain bike है दोस्तो 5000 के budget में एक MTV खरीदना बहुत ही मुश्किल होता है हाँ दोस्तों ये cycle एक MTV है जिसका frame size 26 inch का है 18 inch का steel frame है जो इसको बहुत ही strong and young लगने से बचाता है इस cycle के साथ में आपको side stand and mudguard भी मिल जाएगा जो एक plus point है अगर आपकी height 5-6 feet के बीच है तो ये cycle आपके लिए positive है इस cycle का जो handle bar है वो T-shaped है जो आपके ride को comfortable बनाता है और आपको shoulder score भी बहुत आराम देता है long lasting tires है जिसकी grip excellent है and brakes भी बहुत ही efficient है दोस्तो ये एक new brand है बट इस brand ने बहुत ही कम time में बहुत ही अच्छा response पाया है अपने customer से तो आप इसको आसानी से खरीद सकते हैं तो उन पर ही आपको इसके spare parts भी Indian market में easily मिल जाएगे अगर मैं इसके price की बात करूँ तो Amazon पे इसका current price है 5,681 offers and sales के time ये थोड़े और सस्ते में मिल जाते हैं आप इसको offers के time 5,000 तक में भी आराम से खरीच सकते हैं and number 1 पे जो cycle है वो है hero company की तरब से hero sprint San Diego मेरे according ये इन सभी cycles में से सबसे best है इसलिए मैंने इसे अपने list में number 1 पे रखा हुआ है दोस्तों ये cycle आपको 85% assembled condition में मिलती है इस hero cycle में 26 इंस के wheel size के साथ 18 इंस का steel frame है जो की perfect combination है steel frame होने की वज़े से इसमें जंग लगने के chances बहुत कम हो जाते हैं अगर इसके tire की बात करूँ इसके tire भी काफी durable है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं इसे personally use करता हूँ इस cycle में dual wall rim and spokes काफी मजबूत है इसलिए इस cycle पे 100 kg तक का weight आसानी से आ जाता है दोस्तों ये एक city bike है इसको आप की easily किसी भी type के roll पे चला सकते हैं और इसमें height adjust करने वाले seat है जो बहुत ही comfortable है अगर मैं इसके weight की बात करूँ तो ये सिर्फ सिर्फ 17.7 kg का है यानि 17 kg 700 ग्राम का है जो की बहुत ही light है आपकी energy बहुत कम लगेगी इसको चलानी है इस cycle में reflectors वाले non skid paddle हैं जिससे grip अच्छी बनी रहेगी front rear end spokes में reflectors हैं जिससे night में visibility बनी रहेगी दोस्तों इस cycle में mudguard and side stand अलग से लेना होगा इसके साथ नहीं मिलता है don't worry ज़्यादा costly नहीं होते हैं जैसा कि आप जानते हैं hero cycle एक बहुत ही जानीवानी कंपनी है इंडिया में cycles के लिए इस company ने हमेशा से बढ़िया product and service दिया है अपने customers को overall ये hero sprint santiago cycle best deal है अगर आपके पास 5000 तक का budget है इसकी price की बात करें तो amazon पे इसका current price है 5500 अगर आप latest price check करना चाहते हैं तो description में दियेगा link पे click करके इसका latest price check कर सकते हैं also offers and sales के time ये cycle और भी सस्की मिल जाती है दोस्तो आप बताईए आपको कौन सी cycle सबसे best लगी मेरे recording इस video की सभी cycles best हैं अगर वीडियो अच्छी लगी तो like and share ज़रूर कीजिए चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए and bell icon को press कीजिए क्योंकि मैं इस channel पे only cycles के बारे में बात करता हूँ मैं इस channel पे time to time bicycle से related videos upload करता रहूँगा अच्छी कीजिए तो